के लिए थोड़े से खतरे की घंटी है, क्योंकि कहा यह जाने लगा है कि जो भारत जोड़ो यात्रा Congress ने की थी, राहुल गांधी ने की थी, नावेद सर, वो अब असर दिखाने लगी है। और देखिए, Karnataka से लेकर दिल्ली तक में Congress मुख्यालयों में जश्न का माहौल देखा जा रहा है। जीत से पहले जीत मनाई जा रही है, ढोल नगाड़े बजाए जा रहे हैं। और मुझे Karnataka की वो तस्वीर याद आ रही है जब Congress के कुछ कार्यकर्ता बजरंगबली बनाकर एक शख्स को ले आए, गुलाल लगाया जा रहा है। वो जो बजरंग बली का मुद्दा बहुत भुनाया गया था ना, उसी को कहीं ना कहीं अब ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि Congress आगे है, यानी Congress उस वक्त भी सही थी। अब कुल मिलाकर देखा जाए तो बीजेपी के लिए झटका है Karnataka में अभी के लिए।
जी, बीजेपी के लिए झटका है, साफ दिखाई दे रहा है। देखिए, एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज्यादा थी और बीजेपी ये जान रही थी।
हम्म।
अब देखिए, बीच बीच में आ, जो है मुख्यमंत्री का चेहरा बदल दिया जाता है, उसके बाद जब इलेक्शन आता है तो फिर से येदियुरप्पा जिन्हें हटाया गया था उन्हीं को फिर से वापस तवज्जो दी जाती है, क्योंकि लिंगायत जो थे उनको आप नाराज करके चुनाव नहीं निकाल सकते Karnataka में, ये बात बिल्कुल सही है।
हम्म।
लेकिन इस बार क्या हुआ, इस बार देखिए कौन कौन सी चीजें, ये बाद में आकलन किया जाएगा जब रिजल्ट पूरी तरीके से क्लियर होंगे। लेकिन इस बार ये लग रहा है कि जो Karnataka में Karnataka में बीजेपी ने दो दाव चले थे, लिंगायत क्योंकि बीजेपी का वोटर था और वोकालिगा को बीजेपी अपने पक्ष में करना चाहते थे और इसीलिए मुस्लिम आरक्षण जो चार परसेंट था उसे हटाया और उसके बाद वो वोकालिगा और लिंगायत के अंदर दो दो परसेंट बांट दिया गया, जिसका खुद ऐलान गृहमंत्री अमित शाह ने किया था। मामला कोर्ट में है, वो अलग मसला है, लेकिन क्या वोकालिगा आए साथ में, ये सबसे बड़ा सवाल है। वोकालिगा शुरू से जेडीएस का कोर वोटर रहा है। जेडीएस के जितने भी आप ये देखिए कद्दावर नेता वो वोकालिगा से आते हैं और लिंगायत और वोकालिगा के अंदर बस एक परसेंट का डिफरेंस है, एक पंद्रह परसेंट एक सोलह परसेंट, ऐसा इन दोनों के बीच में खेल है।
हम्म।
तो वो लिंगायत तो बीजेपी के पास था, लेकिन वोकालिगा को भी बीजेपी अपने पक्ष में करना चाहती थी और उसीलिए वो आरक्षण का दाव भी चला था। लेकिन वो कितना असर आया ये अब इलेक्शन के बाद आएगा। दूसरी चीज जो बीजेपी को यहां पर नुकसान की दिखी है वो ये है कि लिंगायत वोट छिटक गया। उसके पीछे वजह यह बताई जा रही है कि बीजेपी के जो कुछ कद्दावर नेता जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री शेट्टार का नाम आ रहा है, वो Congress में शामिल हो गए, उससे लिंगायत वोटर जो है वो थोड़ा सा छिटका है और उसका यहां पर नुकसान हुआ है।
हम्म। छिटक गया।
लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो देखिए वोट बहुत ज्यादा स्कफल हुआ है, बहुत ज्यादा वोट बदला है। कैसे बदला है अगर मैं आपको समझाऊं तो जिन इलाकों में बीजेपी अभी तक जीतती रही है उन इलाकों में तो बीजेपी अभी कुछ जगहों पर बढ़त बनाई हुई है, लेकिन कई जगह पर कई सीटें ऐसी हैं जहां पर Congress लीड कर रही है।